हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे और अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो देखकर आप सोच रहे होंगे कि कहाँ मैं चली गई हूँ आज। तो मैं आज मंदिर गई थी बहुत दिनों बाद। तो वहाँ काफ़ी सारे प्लांट्स थे, इंडोर आउटडोर दोनों थे। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मैंने वीडियो बनाया और आप लोग के साथ मैं शेयर करना चाहती हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो आइए पहले दर्शन कर लेते हैं भगवान जी का। यहाँ पर एक छोटा सा मंदिर है साईं भगवान का और इसमें बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही छोटे से प्यारे से हमारे साईं बाबा हैं। और हम लोग जब भी आ, कुछ होता है हमारे यहाँ या फिर जब भी मन होता है दर्शन करने चले जाते हैं। आसपास काफ़ी हरियाली है, काफ़ी सारे प्लांट्स हैं जो कि इस मंदिर का खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ाता है। मंदिर काफ़ी छोटा है लेकिन बहुत ज़्यादा एरिया में इस मंदिर का ग्राउंड बनाया गया है और काफ़ी सारे प्लांट लगाए गए हैं जहाँ पे काफ़ी हरियाली है और काफ़ी रंग बिरंगे फ्लावर्स हैं जो कि मंदिर में प्रवेश करते ही मन को तरोताज़ा कर देता है। और ये देखिए काफ़ी छोटा मंदिर है लेकिन काफ़ी खूबसूरत है और यहाँ पर जाने के बाद मन को बहुत ही ज़्यादा शांति मिलता है। और भगवान के दर्शन के बहाने गार्डन भी घूमने को मिल गया और काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत फ्लावर भी देखने को मिल गया। और यहाँ पर पहले ही हमने पूजा कर लिया है और अब आप लोग को गार्डन दिखा रही हूँ। यहाँ पर कुछ जो पुरोहित हैं हमारे बैठे हुए हैं जो पूजा करवाते हैं पंडित जी। और इधर एरिया में सिर्फ़ और सिर्फ रोज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा है और इसी रोज़ से आ, माला बना करके हर दिन साईं बाबा को पहनाया जाता है। चारों तरफ रोज़ ही लगा हुआ है और सिर्फ़ और सिर्फ इधर देसी रोज़ लगा हुआ है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। जैसा कि मैं पहले ही बताई, जो मंदिर का एरिया है काफ़ी बड़ा है और सारे में सिर्फ़ और सिर्फ फ्लावर लगे हुए हैं रंग बिरंग के और इधर जो है सिर्फ देसी रोज़ है। कुछ मैंने फ्रूट्स का भी प्लांट देखा है, जैसे मैंगो है, गुआवा है और पपाया है। काफ़ी सारे प्लांट हैं यहाँ पर। इधर कुछ मैरीगोल्ड के भी प्लांट लगे हुए हैं और जो ग्राउंड में पीछे की ओर दिख रहे हैं वो सिर्फ गुआवा लगा हुआ है बाउंड्री की तरफ। एक प्लांट में बहुत सारे फ्लावर्स दिख रहे होंगे आप लोग को, लग रहा है जैसे खेती हो रहा है यहाँ पे रोज़ का, है ना। काफ़ी ज़्यादा फ्लावर है। जितना सामने से अच्छा दिख रहा था उतना वीडियो में अच्छा व्यू नहीं आया है, लेकिन मेरा यकीन मानिए सामने से देखने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था और बहुत ही ज़्यादा सुकून मिल रहा था इतना खूबसूरत नज़ारा देख करके। ये बिल्कुल रोड के किनारे है तो यहाँ पर काफ़ी गाड़ी आ जा रहा था, तो वहाँ पे मैं वीडियो में वॉइस नहीं दे पाई, इसीलिए वॉइस ओवर कर रही हूँ।
इतना खूबसूरत नज़ारा देख करके घर वापस आने का दिल ही नहीं करता है। बिल्कुल ये किसी गार्डन से कम नहीं लग रहा था। एक एरिया में सिर्फ रोज़ लगा हुआ है और सिर्फ देसी रोज़ है, पहले भी मैं बताई हूँ। और यहाँ पे जाने के बाद इतना अच्छा स्मेल आ रहा था कि पूछिए मत, लग रहा था जैसे हर जगह परफ्यूम छिड़का हुआ है, ऐसा लग रहा था। और ये देखिए पपाया का प्लांट है और उसमें काफ़ी सारे फ्रूट्स भी लगे हुए हैं। काफ़ी देर तक हम लोग यहीं घूमते रहे, काफ़ी अच्छा लग रहा था, जाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, लेकिन वापस आना भी ज़रूरी था। तो चलिए दूसरे एरिया में भी चलते हैं, कौन-कौन से और प्लांट लगे हुए हैं। यहाँ पर देखिए शायद गौरी चौरी का प्लांट है जो काफ़ी बड़ा हो गया है और काफ़ी सारे फ्लावर्स इसमें थे, जो मंदिर के बिल्कुल सटा हुआ था और काफ़ी बड़ा था, काफ़ी खूबसूरत लग रहा था देखने में। बहुत ही ज़्यादा ब्लूमिंग कर रहा था प्लांट। और साथ में यहाँ पर देखिए एक इक्सोरा का प्लांट है जो अभी उतना ख़ास कोई फ्लावरिंग नहीं कर रहा था क्योंकि अभी इसका सीज़न भी नहीं है। इधर भी कुछ रोज़ लगा हुआ है और कुछ इंडोर प्लांट्स इधर लगे हुए थे। और यहाँ से भी जो भी एरिया दिख रहा है ये सब मंदिर का ही एरिया है। और जो साइड में गोल सा एक बनाया हुआ है वो आइसक्रीम का कॉर्नर है यहाँ पर, ये वाला में। तो हम लोग यहाँ पर जाकर आइसक्रीम भी खाए थे। और इधर देखिए यूफोर्बिया मिली काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा था, बहुत सारे पॉट में लगाए हुए थे और पत्तियाँ एक भी नहीं थी, बस फ्लावर्स ही दिख रहा था। और यहाँ पर मोरपंखी का बहुत ही खूबसूरत प्लांट मुझे दिखा जो कि काफ़ी बड़ा था और इसका शेप बहुत ही खूबसूरत दिया हुआ था जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो घूमते घूमते हम लोग थोड़ा आइसक्रीम का भी लुत्फ़ उठाए हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए काफ़ी सारा प्लांट लगा हुआ है और मुझे एक प्लांट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा जो कि मैं आप लोग को दिखाऊंगी। यहाँ पर देखिए बोगनविलिया छोटे-छोटे से पॉट में लगे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे प्लांट था, गिन पाना मुश्किल था। यहाँ पर देखिए एक मुझे हिबिस्कस दिखा जो कि इतना खूबसूरत लग रहा था, बहुत ही बड़े-बड़े फ्लावर्स थे इसके और कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। डार्क पिंक कलर का ये फ्लावर्स था, पता नहीं वीडियो में किस तरह का दिख रहा है, लेकिन सामने से पिंक कलर का था जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। और इधर आ गए हम लोग आइसक्रीम वाले कॉर्नर में, इधर भी काफ़ी ज़्यादा प्लांट लगा हुआ है। सो प्लांट भी काफ़ी सारा है और फ्लावरिंग प्लांट भी बहुत ही ज़्यादा है। इस बार पिटूनिया नहीं मुझे दिखा यहाँ पर, पिछली बार जब आई थी पिटूनिया बहुत ही ज़्यादा लगा हुआ था। यहाँ पर देखिए कैलेंचो लगा हुआ है देसी वाला, बहुत ही ज़्यादा ब्लूम कर रखा है अभी।
यहाँ पर आपको हर प्लांट देखने को मिल जाएगा और काफ़ी खूबसूरत है, हेल्दी प्लांट है और काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर रखा है। यहाँ के जो भी माली वगैरह हैं काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर रखा है इन्होंने। और पॉट में भी है, ज़मीन में भी है और काफ़ी बड़े-बड़े प्लांट भी हैं, छोटे-छोटे से पॉट में भी प्लांट है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए कुछ एरिया तो दिख नहीं रहा है यहाँ से, पूरा एरिया मैं कवर नहीं कर पाई हूँ, लेकिन बहुत ही ज़्यादा एरिया में ये फैला हुआ है। और इधर देखिए बोगनविलिया लगा हुआ था, बोगनविलिया में फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गया है, न्यू न्यू पत्तियाँ आना शुरू हो गया था और काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। और यहाँ से देखिए पूरा मंदिर कितना खूबसूरत लग रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने एंजॉय किया यहाँ पे, काफ़ी मज़ा आया और बहुत ही ज़्यादा सुकून मिला इतने सारे प्लांट्स को देख करके। तो आप लोग को भी मैं सोची शेयर करवा देती हूँ। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए टॉपिक नए जानकारी के साथ। तब तक अपना और अपने बगिया का ढेर सारा ख्याल रखें। जय माता दी फ्रेंड्स।